गिरिडी स्टेशन रोट के अंटा बंगले में शनिवार के देर रात पुलीस अधिक्षक दीपा कुमार शर्मा ने छापेमारी का रवैद कई प्रकार के पदार्थों को जब्त किया है रविवार को इसकी ज़ानकारी पुलीस प्रशाशन ने दी शापेमारी के करम में नगर्थाना पुलीस भी मौजूद रही इस दोरान संदीगद अवस्था में पाए गए कुछ लोगों को पूछताच के लिए पुलीस नगर्थाना ले जाया गया वही कई लोगों को S.P. ने क्लास भी लगाई, छापे मारी के करम में पाया गया कि नशे की दुकानों का अज़ा लगा हुआ था और कई लोग शराब का सेवन भी कर रहे थे पुलीस ने अंटा बंगले के पास से बियर की बोतल, शराब की बोतल, सीरप की बोतले, सिग्रेट, माचीस आदी बरामत किये साथ ही एक स्कॉर्प्यू और दो बाइक को भी जबत हिया है, फिलहाल पुलीस इस मामले की गहनता से चानबीन कर रही है इस बाबत स्पीश्री शर्मा ने बताया कि शहरी छेतर में ब्रह्मन के दोरान स्टेशन रोट के अंटा बंगला के पास कुछ लोग संदीगद अवस्था में पाई गए जस्से पूछताच के लिए नगर थाना ले आया गया, इस क्रम में कुछ अवैद चीजों की भी बरामत्गी की गई हम लोगों को मेडिकल ड्रिंक और सीरप की बोटल भी मिली है, इसकी जाच की जा रही है उन्होंने बताया कि कुछ लोग शराब का सेवन भी कर रहे थे, जिन्हें चिन्हित किया जा रहा है आगे विदी सम्मत कारवाई की जाएगी मौके पर नगर थाना प्रभारी प्रशान्त कुमार समित अन्यजवान मौजूद थे अन्टा पंगला के पास कुछ लोग संदीग दवस्ता में दिखे जिसमें टाउन ठाना प्रभारी भी साथ गूम रहे थे तो उनको सभी जो संदीग दवस्ता में थे उनको पूर्शताज के लिए भी थाने ले जा जा रहा है साथ ही मौके पर बहुत सारे अवेद चीज़ें भी मिली हैं जिसमें कुछ सोफिस्टिकेटेड मेडिकल ड्रिंक्स और कुछ सिरफ है उसकी दांच की जाए एक इस परिस्तिते में यहां पर इतने बड़ी मात्रा में दवाईयां उपलब दे और ये लनकों के द्वारा यह किया जाता है इस डेंटल इंप्लांट सेंटर में आर सीटी दंध परत्यारों को सर्जरी दात निकालना स्केलिंग एंड पॉलीशिंग मेटल ब्रेसे प्रिवेंटिव डेंटिश्ट्री डेंचर्स ब्लीचिंग डेंटल क्राउं पिलिंग्स वगर की जाती है अगर दातों में किसी भी परकार के समस्या हो तो बिलम ना करें तुरंत मिलें डॉक्टर मोहित कुमार से और समस्या से छुटकारा पाएं पता सावित्री डेंटल केर नियर एची हाई स्कूल गोट रोट गिनग्स